अगर आज की तारीख में आप जर्मनी का मैप देखें यूरोप में तो आपको कुछ ऐसा नजर आएगा। बट अगर आप आज से 200 साल पहले जाएं तो जर्मनी ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। एक्चुअली जर्मनी उस समय था ही नहीं। उस समय उस जगह पे जहां पे आज जर्मनी है, वहां पे बहुत सारे छोटे-छोटे states थे जिनकी अपनी गवर्नमेंट्स थी, जिनके अपने राजा थे। इन सारे जो छोटे-छोटे states थे इनको मिलाकर जो जर्मनी बना उसको कहते हैं द unification of Germany, और इसी के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। कहानी शुरू होती है 18वीं सदी के बीच से। उस जमाने में यूरोप जैसा आज दिखता है वैसा बिल्कुल भी नहीं था। 300 से ज्यादा सिटी थे, states थे या छोटे-छोटे एरियाज थे जिनके अपने राजा थे, अपने कानून थे, अपनी सरकारें थी। तो इन सबको मिला के एक लूजली एक ग्रुप बना हुआ था जिसका नाम था होली रोमन अंपायर या HRE। Holy Roman Empire के अंदर जितने भी states थे उनमें दो स्टेट काफी ताकतवर थे। एक था Kingdom of Austria और एक Kingdom of Prussia, यानी ऑस्ट्रिया और प्रशिया। अभी तक के यूरोप के इतिहास में ऑस्ट्रिया ज्यादा ताकतवर था, इसीलिए जो ऑस्ट्रिया का राजा होता था उसी को जनरली होली रोमन अंपायर का भी राजा बनाते थे। बट अब ये सिचुएशन चेंज हो रही थी क्योंकि प्रशिया जो था वो धीरे-धीरे ताकतवर हो रहा था। उन्होंने ज्यादा जमीन हासिल कर ली थी, उन्होंने अपनी मिलिट्री को ज्यादा एडवांस कर लिया था, इसीलिए अब प्रशिया ऑस्ट्रिया को टक्कर दे रहा था। अब जैसे होता है ना कि एक म्यान में दो तलवार नहीं रह सकती, अगर आप अपने एरिया में बहुत ताकतवर हो चुके हो तो दूसरा उसी एरिया में बहुत ताकतवर इंसान नहीं हो सकता। इन दोनों में कोई एक ही फाइनली जीतेगा। बट ये जो ऑस्ट्रिया और प्रशिया के बीच में टेंशन चल रही थी, इसके पहले कि ये लोग इसको आपस में सुलझा पाते, फ्रांस से आ गया नेपोलियन। हुआ ये था कि उस समय फ्रांस में अपना ही एक रेवोल्यूशन चल रहा था, French Revolution, जिसके ऊपर मैंने एक पूरा डिटेल में वीडियो बनाया है, उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। तो French Revolution जब खत्म हुआ तो नेपोलियन बन गया फ्रांस का राजा। फ्रांस का राजा बनने के बाद जितने भी उसके आसपास, फ्रांस के आसपास जितने भी ऐसे kingdoms थे, जो साम्राज्य थे, उन लोगों को अब नेपोलियन ने अटैक करना शुरू किया। और धीरे धीरे एक एक करते करते नेपोलियन बहुत ही जबरदस्त मिलिट्री कमांडर था, तो उसने सबको ऑलमोस्ट हरा दिया। जब नेपोलियन ने इस अपने सारे दुश्मनों को हरा दिया यूरोप के रीजन में, तो इन सारे states को मिला के उसने एक नया ग्रुप बनाया जिसका नाम उसने रखा कॉन्फेडरेशन ऑफ द राइन। उसने अब होली रोमन एम्पायर को तोड़ दिया था और ये ग्रुप अब उसके कंट्रोल में था। बट फिर नेपोलियन ने एक गलती की, उसने साल 1812 में रशिया को इन्वेड कर दिया। जो उसने रशिया को इन्वेड किया उसका जो नतीजा निकला वो बहुत ही बुरा था उसकी आर्मी के लिए। उसकी आर्मी ठंडी में वहां फंस गई और लौटते समय रशिया से उनकी हालत खराब हो गई। इतनी बड़ी आर्मी वो लेके गया था, लगभग 4.5 लाख लोगों को लेके गया था वो अपनी ग्रैंड आर्मी में, बट लौटते लौटते 1/10 उसकी आर्मी बची। इसके ऊपर एक अलग से वीडियो बनाया है कि क्या गलती की नेपोलियन ने रशिया को इन्वेड करके और कैसे रशिया में वो हार गया। उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। बट जब नेपोलियन रशिया से लौटा तो उसकी इज्जत और उसकी आर्मी दोनों कम हो चुकी थी। तो फिर फाइनली साल 1815 में नेपोलियन को हरा दिया ब्रिटेन ने, और उसके साथ कुछ जो उसके एलाइज थे उसमें प्रशिया और ऑस्ट्रिया भी शामिल थे। अब जब नेपोलियन हार गया, उसको तड़ीपार कर दिया गया सेंट हेलेना के आइलैंड पे, तो अब फिर से क्वेश्चन बना कि ये जो जर्मनी का जो एरिया है, जो मिडिल यूरोप में है, इसका क्या किया जाए? तो इसी बात पे विचार विमर्श करने के लिए वियना में सारे जो इस एरिया के मेन मेन लीडर्स थे, प्रशिया के, ऑस्ट्रिया के और बाकी states के, उन्होंने आके एक सम्मेलन किया, मुलाकात की और इसका नाम था कांग्रेस ऑफ वियना। इस कांग्रेस में उसने डिसाइड किया कि जितने ये एरियाज थे जो अभी तक नेपोलियन के कंट्रोल में थे, कॉन्फेडरेशन ऑफ द राइन वाले, उन सबको मिला के कुल मिला के 39 states को लेके उन्होंने बना दिया अब जर्मन कॉन्फेडरेशन। तो अल्टीमेटली ये एक देश नहीं था, बट इनके रिलेशंस आपस में अच्छे थे, ये लोग आपस में व्यापार कर रहे थे। तो अब जब जर्मन कॉन्फेडरेशन बन गया था तो इसमें जितने भी लोग रहते थे उनमें एक तरह से नेशनलिज्म की भावना आ रही थी, देशभक्ति की, राष्ट्रवाद की। उसका रीजन ये था कि नेपोलियन ने जब इनको हराया था तो उनके मन में आ गया था कि कैसे फ्रांस के बंदे ने आके हमको हरा दिया, हम लोगों में आपस में एक एकता होनी चाहिए, यूनिटी होनी चाहिए। और तभी से फिर ये भावना पैदा हुई कि जितने भी हमारे आसपास के states हैं, जिनकी संस्कृति हमारे जैसी है, जिनकी भाषा हमारे जैसी है, उन सबको एक देश में होना चाहिए। और यहां से पैदा होता है unification of germany का कॉन्सेप्ट, यानी जर्मनी के एकीकरण का। बहुत कमाल की बात यह है कि अभी तक जर्मनी जैसा कोई कंट्री था ही नहीं, जर्मनी नहीं था, बट जर्मन भाषा थी और इस भाषा ने बहुत सारे वहां के states को जोड़ के रखा था आपस में। बट अब बात यहां पे हो रही थी कि जो पूरा एक ग्रुप बनाया जाएगा, एक बड़ा कंट्री बनाया जाएगा, उसमें ग्रेटर जर्मनी किया जाए कि स्मॉलर जर्मनी। इन दोनों में अंतर यह था कि कुछ लोग ये मान रहे थे कि जो जर्मन states को मिला के बनाया जाए उसको ग्रेटर जर्मनी बोला जाए और उसमें हम ऑस्ट्रिया को भी शामिल करेंगे। दूसरी तरफ कुछ लोगों का मानना था कि हमको लेसर जर्मनी बनाना चाहिए, इसमें हम ऑस्ट्रिया को शामिल नहीं करेंगे। और ये जो लोग थे जो कह रहे थे कि लेसर जर्मनी बनाना चाहिए, इन सब लोगों में टॉप पे तो कौन था? प्रशिया। प्रशिया इसलिए टॉप पे था क्योंकि वो चाहता था कि जो जर्मनी की जो जर्मन भाषा वाले जितने भी states हैं उनको जब मिला के एक ग्रुप बनाया जाए तो उसके लीडर प्रशिया हो, और इसलिए वो चाहता था कि ऑस्ट्रिया यहां पे ना आए। तो ये ग्रेटर जर्मनी और लेसर जर्मनी के बीच में फिर भी विवाद चल रहा था। और 1848 में एक रिवोल्यूशन हुआ इन states में अलग-अलग जगह पे। ये रिवोल्यूशन इसलिए हुआ था क्योंकि इसके बहुत सारे रीजन थे। एक रीजन ये कहा जाता है कि जब 18वीं सदी में 1776 में जब अमेरिका ने घोषित कर दिया कि वो इंडिपेंडेंट हैं ब्रिटिश से, उसके वजह से, उसके बाद उसी 18वीं सदी के बिल्कुल एंड में आते आते French Revolution हुआ। तो इन सारे इंपॉर्टेंट इवेंट्स की वजह से ये यूरोप के states में भी ये भावना आ रही थी कि हमारे ऊपर राजाओं का राज है, हमारे अपने कुछ अधिकार नहीं है, हमारी प्रेस को फ्रीडम नहीं है, हम खुल के बोल नहीं सकते। इन सारे अधिकारों के लिए अगर हम रेवोल्यूशन कर दें तो हम ये राजाओं को हटा सकते हैं, और अगर राजाओं को रखें भी तो भी हमको कुछ अधिकार मिलने चाहिए। हमारी मीडिया को, हमारी प्रेस को खुली आजादी होनी चाहिए कि जो चाहे वो छाप सके, और हमको बातें करने का, हमको लोगों के साथ घुलने मिलने का, कमिटीज बनाने का अधिकार होना चाहिए, सिविल लिबर्टीज होनी चाहिए। तो ये रिवोल्यूशन हुआ 1848 में, और इसका ये भी एक मकसद था कि सारे जितने भी जर्मन states हैं वो एक साथ आ जाएं और एक जर्मनी बन जाए। परंतु ये रेवोल्यूशन फेल हुआ। उसका रीजन ये था कि जब इस रेवोल्यूशन की नेशनल असेंबली जो थी, इन्होंने मिलके ये बात अपनी ज़ाहिर की कि हम जब एक मिलके जर्मनी का कंट्री बनाएँगे तो उसके लीडर हम बनाएँगे किसको? प्रशिया के राजा को। और प्रशिया के राजा को यह कहा गया कि आप राजा बन जाएँगे, बट आप अपने ज़्यादातर अधिकार लोगों को देंगे। मतलब लोगों के हाथ में भी पावर होगी और सिर्फ़ राजा ने जो कहा है वही नहीं होगा और जो राजा के जो नोबल्स हैं, सारा पावर उनके पास नहीं होगा। ऑब्वियसली अगर आप किसी राजा को बोलोगे कि आप अपनी ताकत छोड़ दो, सारी ताकत जनता को दे दो तो बहुत कम राजा ऐसे हैं जो इस बात को मानेंगे। तो प्रशिया के राजा ने इस बात से इनकार कर दिया। दूसरी तरफ़ ऑस्ट्रिया भी इस बात को अपोज कर रहा था क्योंकि वो जानता था कि अगर इन सब लोगों ने मिलकर एक जर्मनी कंट्री बना ली तो उसका लीडर बन जाएगा प्रशिया और प्रशिया की ताकत और बढ़ जाएगी। इसीलिए ऑस्ट्रिया ने भी इस रिवोल्यूशन को सक्सेसफुल नहीं होने दिया। तो 1849 में कहते हैं कि जो जर्मन यूनिफिकेशन का जो पूरा एक आंधी चल रही थी, प्लान बन रहा था, वो ध्वस्त हो गया, फेल हो गया वो। और अब हो रहा था कि फिर शायद जर्मनी का यूनिफिकेशन नहीं होगा। परंतु साल 1861 में एक दूसरे राजा बने प्रशिया के, इनका नाम था विल्हेम द फ़र्स्ट. राजा बनने के बाद इन्होंने एक बंदे को वहाँ का Kingdom of Prussia का चांसलर यानी प्राइम मिनिस्टर बनाया और इस व्यक्ति का नाम था ओटो वॉन बिस्मार्क। ये नाम आपने ज़रूर सुना होगा अगर आपने यूरोपियन हिस्ट्री पढ़ी है तो, क्योंकि इस बंदे को कहा जाता है कि जर्मन यूनिफिकेशन का यही बंदा आर्किटेक्ट था। तो बिस्मार्क एक बहुत ही क्लेवर, बहुत ही चालाक पॉलिटिशियन था और उसने ऐसी बहुत सारी चालें चली, उसने ऐसी बहुत सारी संधियाँ की आपस के states में मिलके और बहुत सारे लोगों से लड़ाई की, जिससे अल्टीमेटली जर्मनी का एकीकरण हुआ, जिसके बारे में अब मैं आपको बताता हूँ। तो पहले तो उसने क्या किया कि Kingdom of Prussia जो था उसकी मिलिट्री को उसने स्ट्रॉन्ग किया। जो उसका राजा था किंग विलियम द फ़र्स्ट, वो भी अपनी मिलिट्री को स्ट्रॉन्ग करना चाहता था और उसने इसके साथ साथ वहाँ की इंडस्ट्रीज़ को स्ट्रॉन्ग किया। तो अब प्रशिया की ताकत बढ़ रही थी। फिर उसके बाद साल अठारह में उसने डेनिश लोगों के साथ लड़ाई कर ली। बिस्मार्क ने, किंग विलियम ने और जितने भी उनके प्रोपागेंडा वाले लोग थे, उन्होंने अपनी जनता को यह कहा कि हमारे भाई, मतलब ऐसे लोग जो जर्मन भाषा में ही बात करते हैं, वैसे कुछ लोग जो श्वेस्लिग और होल्स्टीन के एरियाज में हैं, जो डेनिश लोगों के कब्जे में है, उनको हमको वहाँ से छुड़ाना है। तो इसीलिए इन दोनों एरियाज को आजाद करने के लिए और अपने साथ मिलाने के लिए इन्होंने डेनिश लोगों के साथ लड़ाई कर ली, जिसको कहते हैं डेनिश वॉर, जो 1864 में हुआ था। बहुत चालाकी करके यहाँ पे बिस्मार्क ने ऑस्ट्रिया को भी अपने साथ ले लिया। तो ऑब्वियसली प्रशिया और ऑस्ट्रिया इतने पावरफुल थे तो उन्होंने मिलके डेनिश लोगों को हरा दिया और श्वेस्लिग मिल गया अब प्रशिया को और होल्स्टीन मिल गया ऑस्ट्रिया को। अब कहने के लिए ऑस्ट्रिया को होल्स्टीन मिल गया था, बट अगर आप उस समय का मैप देखें तो आपको नजर आएगा कि कहाँ होल्स्टीन है और कहाँ ऑस्ट्रिया है, और बीच में है प्रशियन अंपायर जिसमें बिस्मार्क बैठा है। तो इसके बिल्कुल दो साल के बाद यानी साल 1866 को अब बिस्मार्क ने लड़ाई करवा ली ऑस्ट्रिया से और इस लड़ाई में बहुत जल्दी कुछ ही हफ्तों में प्रशिया ने हरा दिया ऑस्ट्रिया को और ये जो होल्स्टीन का जो एरिया था इसको भी प्रशिया ने अपने कब्जे में ले लिया। इसके साथ ही कुछ ऐसे कुछ छोटे states थे जिन्होंने इस लड़ाई में ऑस्ट्रिया का साथ दिया था, उन छोटे states को भी अब प्रशिया ने अपने साथ जोड़ लिया। ये states थे नसाउ और हैनोवर के। तो इस लड़ाई के बाद प्रशिया के साथ जितने और states मिल गए थे इन सबको मिला के बिस्मार्क ने बना दिया नॉर्थ जर्मन फेडरेशन। अगर आप उस समय का मैप देखेंगे तो आपको नजर आएगा कि इस फेडरेशन के वेस्टर्न हिस्से में बवेरिया का एक स्टेट था और ये स्टेट अभी तक बिस्मार्क के साथ नहीं मिला था। बिस्मार्क इस बात को जानता था कि इन सारे states को भी साथ मिलाना जरूरी है अगर कॉन्फेडरेशन की ताकत बढ़ानी है तो। तो फिर फाइनल एक जबरदस्त चाल चली बिस्मार्क ने। उसने क्या किया कि एक टेलीग्राम था जो प्रशिया के राजा विलियम द फर्स्ट ने बिस्मार्क को भेजा था। उस टेलीग्राम में वो बात कर रहा था फ्रांस के एम्बेसडर के बारे में। अब इस टेलीग्राम को बिस्मार्क ने मीडिया में पब्लिश करा दिया, बट उस टेलीग्राम के कुछ वर्ड्स उसने चेंज कर दिए। अब जो उसने वर्ड्स चेंज किए थे इस टेलीग्राम में और न्यूज़पेपर आर्टिकल्स में, वो पढ़ने से ऐसा लग रहा था कि प्रशिया के राजा विलियम द फर्स्ट ने फ्रांस की और फ्रांस के राजा की बेइज्जती की है। इस बात से अब फ्रेंच लोगों के मन में गुस्सा आ गया कि अरे कैसे हमारी बेइज्जती कर रहे हैं, हम लोगों ने, हमारे राजा नेपोलियन ने इन लोगों को हराया था, ये कैसे इनकी इतनी हिम्मत हो गई। और इसी वजह से गुस्से में आके जो फ्रांस के उस समय राजा थे नेपोलियन द थर्ड, उन्होंने घोषणा कर दी कि वो अब प्रशियन अंपायर से, इस कॉन्फेडरेशन से लड़ाई करेंगे। तो पूरी दुनिया के सामने प्रशियन लोगों ने कुछ भी नहीं किया था, बट उनके सामने बात हो गई कि हमारे ऊपर किसी ने वॉर डिक्लेयर किया है, और वही बात हो गई कि हमने लड़ाई शुरू नहीं की थी बट इस लड़ाई को खत्म हम करेंगे। और इसीलिए अब बवेरिया जो है उनको लगा कि अगर फ्रांस के साथ लड़ाई होगी अब तो हम तो कुछ कर नहीं पाएंगे, तो इसलिए बेहतर है कि हम जुड़ जाएं इस कॉन्फेडरेशन के साथ। तो इस तरह बवेरिया भी इनके साथ जुड़ गया। तो अब ये फाइनली लड़ाई हुई साल 1870 में फ्रांस और प्रशियन अंपायर के बीच में। इस लड़ाई में बहुत ही तेजी से प्रशियन मिलिट्री जो ज्यादा एडवांस थी, ज्यादा ऑर्गेनाइज थी, उन्होंने फ्रांस को हरा दिया। फ्रेंच एम्परर को उन्होंने बंदी बना लिया। और जनवरी साल 1871 में प्रशिया की जो आर्मी है उन्होंने जाके पेरिस को घेर लिया और इस प्रकार जीत हुई यहां पे प्रशियन मिलिट्री की। इस जीत के बाद इस कॉन्फेडरेशन ने एल्सेस लोरेन का रीजन छीन लिया फ्रांस से। और वो कहते हैं ना कि जले पे नमक छिड़कना, तो Prussian king William the first ने क्या किया, वो गए फ्रांस में, वर्साय के पैलेस में वो गए और उन्होंने घोषणा की कि अब ये जो कॉन्फेडरेशन है ये कंप्लीटली मिलके इसका एकीकरण हो चुका है और अब ये है एक कंट्री।
जर्मनी। और इस जर्मन अंपायर के राजा हैं किंग विलियम द फ़र्स्ट. उन्होंने जो अपना जो उनकी जो ताजपोशी है, वो भी वर्साय में हुई फ्रांस के अंदर। कितनी बेइज्जती फील हुई होगी फ्रांस के लोगों को। बट इस लड़ाई के बाद फाइनली सेट हो गया कि अब जर्मन अंपायर एक हो चुका है और इसी को कहते हैं unification of germany. ध्यान रखिए कि अभी भी Kingdom of Austria अलग था, बट इसी के बाद इन दोनों जो जर्मनी था और ऑस्ट्रिया हंगरी के बीच में दोस्ती थी, और इसी वजह से यूरोप में जो पावर बढ़ गई थी जर्मनी की, उसके वजह से फ्रांस को और उसके साथ साथ ब्रिटेन को खतरा फील हो रहा था। और इसी वजह से ये जर्मनी की पावर को कंट्रोल करने के लिए अब फ्रांस और ब्रिटेन का अलायंस हो गया। और इसी वजह से जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर छिड़ा तो फ्रांस और ब्रिटेन एक साथ थे और ऑस्ट्रिया हंगरी का अंपायर और जर्मन अंपायर एक साथ था। बट अल्टीमेटली यहाँ पे हार हुई जर्मनी की और एल्सेस लोरेन का जो रीजन है वापस फ्रांस ने ले लिया। अगर आपको पूरे वर्ल्ड वॉर के बारे में एकदम डिटेल में जानना है तो कैसे ये वॉर शुरू हुआ, इस वॉर के दौरान क्या-क्या हुआ और एंड में रिजल्ट क्या निकला, इस पूरे के ऊपर मैंने एक प्लेलिस्ट बनाई है, एक सीरीज बनाई है जिसका नाम है world war one from beginning to end. इस सीरीज का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और वर्साय जहां पे किंग विलियम द फर्स्ट ने अपनी ताजपोशी की थी, वहां पे एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज हुई थी, और अगर आपको वो पता है कि क्या था वो, तो उसको भी मुझे कमेंट्स में बताना। फाइनली अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल Jigyasium को सब्सक्राइब जरूर करें।